जे जिनीदर, मेरा नाम सम्ता खारिवा, तर्वन रूस्ति, आज का टॉपिक अलोचना सुत्र, अलोचना सुत्र को इच्छा कारणम का पाड बोलते हैं, इसे क्यों इच्छा कारणम का पाड बोलते हैं, यानि इस सूत्र का पहला उपर इच्छा कारणम है, इसे इसको इच् इर्या वयाए यानि इर्या पती की क्रिया चलने दिर्मे में जो क्रिया लगती है वह पडिकमामी यानि प्रतिकमन करूँ यह पहला पाट है, यह पे हम लोग भगवान चे आज्ञा मांग रहे हैं. इच्छम इच्छामी आपकी आज्या प्रमान है पडिकम्यून यानि प्रतिकमन करने की इर्या वैयाए इर्या पतिकी क्रिया में विराहन आए जीवों की विराधना से यानि सकेंड पार्ट में हम भगवान को साक्षी मानकर प्रतिकमन करने की आज्या मांग रहे हैं थर्ड, थर्ड पार्थ में जीवों की विराधनासी, जीवों की, याने कौनसे कौनसे जीव, यानि गमना गमने, आने जाने से पानकमने, बियकमने, हर्यकमने, यानि किसी प्रानी को दबाया हो, बीच को दबाया हो, हरी वनस्पती को दबाया हो, ओस यानि फोग, उत्तें य यानि किडिनगर, यानि किडि का घर. पनग यानि लिलन, पुलन. दग यानि कच्चा पानी. मट्टि यानि सचित मिट्टी. वकडा संताना संकमनि यानि स्पाइडर्स बिब जाले को कुछ लाहो. जे में जीव विराया यानि जो मैंने जीव विराधना की है. 1 इंद्रिय, 2 इंद्रिय, 3 इंद्रिय, 4 इंद्रिय, 5 इंद्रिय यानि 1 इंद्रिय वाले जीव, 2 इंद्रिय वाले जीव, 3 इंद्रिय वाले जीव, 4 इंद्रिय वाले जीव, 5 इंद्रिय वाले जीव जीवों के पास बोडी, टंग, नोस और आइस हो, तो वो चोरेंद्रिया, जिन जीवों के पास बोडी, टंग, नोस, आइस और येस, ये पांचों सेंस ओकन्स होते हैं ना, तो वो पांच इंद्रिया वाले जीव, जीवों की विराधना, जीव तो अभी सारे जीव आगे, अभी विराधना, विराधना यानि अभिहया, बत्या, लेश्या, संगाईया, संगत्या, परियाविया, हीलामिया, उद्धविया, ठानाओं ठानम, संकमिया, जीवयावो, ववरोगिया, यानि दस प्रकार की जीव व कोई भी जीव अगर हमारे स्पैरों में आ जाए तो उसको गढ़ तया है यानि उसको कष्ट पहुंचा यानि उसको मारने के स्टेट्स तक पहुंचा देते हैं उद्धरिया यानि भैवित, भैवित क्या हो या दराया हो, ठाना हो ठाना संकामिया, यानि एक जगा से लेके दूसरी जगा, एक स्थान से लेके दूसरी स्थान में लेके रखना, जीविया हो ववरोविया, यानि जीव से रहित किया हो, यानि उसको कम्प्लीटली मार दिया कि मिराधना कि प्रतों को दूशिद करने वाले प्रवृती को विराधना कहते हैं जी विराधना ना हो तो उसका क्या उर्पाई है जी विराधना ना हो तो मतलग यह कैसे बचना चाहिए तो यतना से कोई काई पे भी जाये तो यतना से रहे, यतना से उठे, यतना से बैगे, तो जी विरादना से बच सकते हैं, अभी इसे सर्फ इधिया पती की क्रिया, इसको ही क्यों रेफर किया गया है, तो इसको ऐसे समझना चाहिए, सर्फ इधिया पती की क्रिया के लिए यह आलोचना सूत्र नहीं है ये सारी जीव इराधना के लिए इर्यापति की क्रिया कही गई है जैसे अब किसी को कहते हैं रोटी खाई तो इसमें सब आ जाता है रोटी के साथ सब्सी दाल, चावल, रोटी और अन्य चीजें, मिठाई वगरा सब आ जाती है सब एक साथ में आ जाती है उसी प्रकार सर्थ इर्यापति की बोलने से सर्फ चलने फिरने से नहीं सब भी जगा पे जो भी जी विराधना होती है उस सब को रहतर करना चाहिए उस सब को आड़ करना चाहिए जो भी जी विराधना होई है उसके लिए ये आलू चरना सुत्र बोलना चाहिए जे जी नीजर